सो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ ठीक ही होंगे। गाइस मेरा नाम है अभिषेक, आप देख रहे हैं Guru Editor. तो गाइस आज की वीडियो में थोड़ा मिलता जुलता कॉन्सेप्ट है विजय महार से, तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को Editing समझ में आ जाएगा और आप लोग जल्दी सीख जाएंगे। तो गाइस यहाँ पर इस तरह की Editing करने के लिए सबसे पहले आपको एक ही पोज में Photo क्लिक करवा लेना है और क्लिक करवाने टाइम आप ध्यान में रखना जो आपका बाल है, उड़ता हुआ बाल जा रहा है, वो आपका बाल के पीछे जो बैकग्राउंड है वो प्लेन चीज़ होना चाहिए, या तो आसमान में कर लो या आप पर्दा लगा लो कुछ, ठीक है, तब आपका बैकग्राउंड इरेज करने में इजी हो जाता है। तो भाई चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, अब मैं आ चुका हूँ अपने Picsart application में इस बैकग्राउंड के साथ। तो इस बैकग्राउंड का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको बैकग्राउंड को सबसे पहले रिसाइज करना है टूल्स वाले ऑप्शन में जाके। हमें गाइस कोई सा भी यहाँ पे बड़ा नंबर हमें ले लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पे फाइव थाउजेंड ले लेता हूँ, पाँच हज़ार, और यहाँ पे कर लूँगा रिसाइज। फिर जो आएगा यहाँ पे नंबर देख सकते हो two seven two seven seventy eight. तो गाइस हमें एक अंक कम करके यहाँ पे टू सेवन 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 कर देंगे, ठीक है। फिर आपका बैकग्राउंड रिसाइज हो जाएगा। फिर आपको इस बैकग्राउंड को ब्लर करना है टिल्ट वाले ऑप्शन में जाके, और आपको यहाँ पे गाइस इस तरीके से सर्कल वाला ब्लर ले लेना है, कोई सा भी आप ब्लर ले सकते हो। Then यहाँ पे गाइस इसको हमें नीचे में इसे रख देना है कहीं पे जहाँ पर हमें ब्लर थोड़ा बहुत ना दिखाना हो, ठीक है। फिर आपको गाइस ब्लर को कम कर लेना है यहाँ से, जो हमारा फेड है ब्लर का, इसे फिफ्टीन पे रखेंगे हम, ठीक है। और यहाँ पे सिंपल इसे डन कर लेंगे। अब आप डन करने के बाद जो है अब अपने मॉडल को हम ऐड करेंगे। तो मॉडल ऐड करने के लिए हमें चलना होगा ड्रॉ टूल में, ठीक है। आपको ड्रॉ टूल में ही ऐड करना है, ठीक है, और ऐड Photo में जाके ऐड नहीं करना। तो हम ड्रॉ टूल में आ चुके हैं। इसके अंदर इस लेयर वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करके देख लेंगे। यहाँ पे एक एम्प्टी लेयर हमें मिला हुआ है पहले से, तो हमें इस ऐड Photo में अब चलना है इसके अंदर। अब गाइस हमने अपने मॉडल को ले लिया और यहाँ पे लेने के बाद आपको बैकग्राउंड के ऊपर कुछ इस तरीके से आसानी से आपको लगा लेना होगा। जो है बैकग्राउंड देख सकते हो गाइस हमारा हेयर के पास है वाइट वाइट आ रहा है, हमें मैंने वो इरेज नहीं करा है। तो गाइस आपको भी ऐसे ही इरेज नहीं करना है। जब आपका बाल के पीछे कोई प्लेन चीज़ हो तब आपको बैकग्राउंड जो पीछे का इरेज नहीं करना बाल के पास। फिर बताता हूँ आपको कैसे रिमूव करना है। तो गाइस ये हमारा सेट हो गया। अब गाइस यहाँ पे आना है लेयर वाले ऑप्शन पे, इसके जो हमारा मॉडल है ना इसको कॉपी कर लेंगे, ठीक है। एक और हमने कॉपी बना लिया इसका। और गाइस अब जाएंगे आप प्लस वाले आइकन पे और इसके अंदर एक और एम्प्टी लेयर हम ऐड करेंगे। फिर एम्प्टी लेयर जो हमने ऐड करा है ना, इसको हम वाइट कलर से हम फिलअप कर देंगे इसके अंदर, ठीक है। वाइट कलर हम लेके सेलेक्ट करके फिल कर देंगे। फिल करने के बाद इसको हमें नीचे में ड्रॉप करके लेके आ जाना है और जो हमारा हमने कॉपी कर रखा है मॉडल को, उस मॉडल को हमें ले लेना है। Then इसको ना हमें सिंपल इसे मर्ज मर्ज नहीं करना, आपको ऐसे ही रहने देना, उस पर क्लिक करके रहना है। अब देख सकते हो इसके अंदर जो हमने जूम करा है तो गाइस यहाँ पे हमारा जो वाइट वाइट सा ये लाइनिंग आ रहा है, तो उस वाइट लाइनिंग को ना हमें वाइट कलर से फिलअप कर देना है ताकि हमें दिखे ना, ठीक है। तो हमने ब्रश ले लिया और वाइट कलर सेलेक्ट कर लिया है और इस तरीके से ना मैं अपना फिलअप कर लूँगा। यहाँ पर देख सकते हो, बैक कर लेता हूँ अच्छे से और साइज छोटा करके।
फिर मैं यहाँ से फिलअप कर लूँगा। ये जो लाइनिंग है ना आपको भी ढक देना होगा, ठीक है। तब काफ़ी अच्छे से आपका जो बैकग्राउंड है बिल्कुल फ़ोटोशॉप की तरह एकदम रिमूव हो जाएगा, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं आता। फिर जब आप फिलअप कर लोगे तो यहाँ पर गाइस हमें वापस से हमें लेयर वाले ऑप्शन में चलना होगा, ठीक है। तो गाइस ये ध्यान से देखना आप बैकग्राउंड में कैसे रिमूव कर रहा हूँ। तो अब गाइस इसे मैंने वाइट बैकग्राउंड के साथ इसे मर्ज कर दिया पहले वाले को। अब इसको करना क्या होगा, मुझे यहाँ पे ना जो ब्लेंड मोड है इसका मल्टीप्लाई कर देना है सिंपल, ठीक है। अब मल्टीप्लाई करने के बाद ये ड्रॉप डाउन करके हमें नीचे में लेके आना है, जो मॉडल है हमारा ओरिजिनल उसे ऊपर में रखना है और ऊपर वाले पे क्लिक करके फिर आपको इरेजर सेलेक्ट करना है। Then यहाँ पे गाइस आपको साइज अपने हिसाब से रख लेना, ओपेसिटी फुल रखना है। फिर आपको अब अब आप इरेज करोगे ना तो आपका बाल जो है बिल्कुल भी इरेज नहीं होगा, पीछे का जो वाइट बैकग्राउंड है वो काफ़ी अच्छे से आपका इरेज हो जाएगा। तो देख सकते हो कितने कितना जो मैंने इजी ट्रिक आप लोगों के लिए बता दिया, तो आशा करता हूँ कि ठीक लगो ठीक से कर लोगे, आप लोग समझ गए होंगे। तो यहाँ पे गाइस इस तरीके से देख सकते हो बिल्कुल ही बारीकी से जो है आपका हेयर एकदम हेयर के पास जो बैकग्राउंड है काफ़ी अच्छे से इरेज हो चुका है। तो यहाँ पे गाइस हमने इतना बैकग्राउंड इरेज करना सीख लिया। अब गाइस इसके अंदर हम करेंगे क्या, एक यहाँ पे अब इसे चाहे तो हम मर्ज भी कर सकते हैं बैकग्राउंड के साथ। अब इसको हमें एक एम्प्टी लेयर हमें एक और ऐड करना है इसके अंदर, ठीक है। अब ऐड करने के बाद ना हमें चलना होगा ऐड Photo में, तो यहाँ से चलेंगे। फिर गाइस हमें ऐड Photo में आने के बाद एक Png है, इसे हम ले लेंगे, जो कि गाइस Smock बॉम्ब का Png है। तो मैंने इसे जूम करके ना इस तरीके से इस राइट हैंड साइड वाले पे आपको लगा लेना है। बिल्कुल मैंने पहले से क्रिएट कर रखा है, आपको कुछ दिक्कत नहीं, प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इस तरीके से आपको सेंटर में कुछ इस तरीके से अपने हिसाब से लगा लेना होगा जहाँ पे आपका परफेक्ट बैठे। फिर आपको यहाँ पे ड्रॉ टूल से बाहर निकल जाना है। अब ड्रॉ टूल से हम बाहर आ चुके हैं। इसके अंदर आने के बाद भी फिर से हमें चलना होगा ऐड Photo में। अब अब हम एक Smock की Png, नॉर्मल Smock की Png हम ऐड करेंगे और इसमें आने के बाद ना आपको इसे हम नीचे में लगा लेंगे इस तरीके से, ताकि हमारा जो पीछे का बैकग्राउंड ढक जाए। फिर इसका एक डुप्लीकेट बना लेना है आपको। अगर आपका Picsart में डुप्लीकेट बनाने का ऑप्शन ना आ रहा हो तो guys Picsart premium app download कर लेना, मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। फिर आपको भी इस तरीके से लेफ्ट हैंड साइड वाले पे आपको लगा लेना होगा। फिर आपको इरेजर पे चलना है एंड इन्वर्ट कर देना है आपको, सॉरी इन्वर्ट नहीं करना, आपको इरेजर पे आना है एंड हार्डनेस ओपासिटी कम कर लेना है फिफ्टी परसेंट। फिर आपको इसको इस तरीके से आपको इरेज करना है। तो गाइस मेरा जो है बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा बच्चों का खेलने का वॉइस आ रहा है, तो बच्चे खेलते रहते दिन भर, तो आप लोग उसमें डिस्टर्ब मत होना, ठीक है। तो यहाँ पे गाइस आपको डन कर देना है एंड डन करने के बाद आपका जो है यहाँ पे Editing आधा से ज़्यादा कंप्लीट हो चुका है। अब गाइस हमें थोड़ा बहुत रिटचिंग देना है, तो हमें टूल्स वाले ऑप्शन में चलना है। Then यहाँ पे गाइस एडजस्ट में आएंगे ना तो इसके अंदर हमें लाइट को हल्का सा इंक्रीज़ करना है, सैचुरेशन को डिक्रीज़ कर देना है एंड हाईलाइट को इंक्रीज़ करना है हल्का सा। फिर आपको नॉर्मल चलना है इरेजर पे एंड इन्वर्ट कर देना होगा। ब्रश सेलेक्ट करना है, ब्रश का हार्डनेस आप चाहो तो फिफ्टी परसेंट रख लेना एंड साइज छोटा ही रखना क्योंकि हम ये चीज़ अपने फेस पे अप्लाई करेंगे। तो जहाँ पर हमारा जो फेस हाईलाइट हो रहा है ना वहाँ पे आपको ये चीज़ अप्लाई करना है, ठीक है। अदर कहीं पे भी आपको अप्लाई नहीं करना। जहाँ पर आपका फेस वाइट हो रहा हो आ, मतलब हाईलाइट हो रहा हो वहाँ पे आपको अप्लाई कर देना है। फिर आपको डन कर देना है नॉर्मल। अब डन करने के बाद आप चलेंगे फिर से टूल्स वाले ऑप्शन में एंड हम जो ने जिससे हमने बैकग्राउंड ब्लर करा था वही ब्लर हम सिलेक्ट कर लेंगे यहाँ पे टिल्ट वाला। और सिलेक्ट करने के बाद आपको सर्कल ब्लर ले लेना है एंड जहाँ मर्जी आपको इधर साइड में रख देना है। एंड आपको ब्लर को ना बिल्कुल ही पूरा मतलब कम ही कर देना, आपको फोर परसेंट रखना है, ठीक है। ज़्यादा आपको ब्लर इसमें नहीं चाहिए क्योंकि इस ये ब्लर हम इसलिए ले रहे हैं कि फेस ही स्मूथ करना चाहते हैं हम। तो हमने फोर परसेंट कर लिया है। एंड then यहाँ पे आपको चलना होगा इरेजर पे एंड इन्वर्ट कर देना आपको। अब ब्रश सेलेक्ट करके ना आपको सिंपल साइज अपने हिसाब से रख के आपको फेस पे इस तरीके से आपको फेस स्मूथ कर लेना होगा। देख सकते हो हमारा जो फेस है काफ़ी अच्छे से यहाँ पे स्मूथ हो रहा है। तो गाइस आप Effects टूल का कम यूज़ करा करें, वहाँ से Photo एच डी में आपका सेव नहीं हो पाएगा आप चाहोगे तो फिर, इसलिए मैं ड्रॉ टूल में नहीं जाता, यहाँ से फेस स्मूथ करता हूँ, काफ़ी अच्छे से हो जाता है। और ब्यूटी टूल का भी यूज़ ना करा करें, वहाँ से भी Photo की क्लियरिटी ख़राब हो जाती है। फिर आपने इसे डन कर लेना है एंड डन करने के बाद ना आपको अब ड्रॉ टूल में जाके इस इमेज को हमें सेव कर लेना है, ठीक है। अब गाइस इस Photo का मैंने जो रिटचिंग है Lightroom एप्लीकेशन में करा था, तो गाइस आप लोगों को रिटचिंग करने आता होगा। फिर भी गाइस ऐसी अगर रिटचिंग करना चाहते हो तो गाइस मैं आपको प्रीसेट का लिंक दे दूंगा, आपका बिल्कुल सेम टू सेम मेरे जैसा रिटचिंग हो जाएगा। तो गाइस प्रीसेट को कॉपी पेस्ट कर लेना, ठीक है। तो गाइस चलिए ऐसी किसी नई एक्साइटिंग वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए good bye and take care.